और बात अब पश्चिम बंगाल के संदेशखाली ही की करेंगे, जहां पर टीएमसी नेता के खिलाफ ग्रामीण सड़क पर उतर आए हैं। संदेशखाली के बेरमाजुर में टीएमसी नेता शंकर सरदार के घर में प्रदर्शनकारियों ने तोड़फोड़ की, साथ ही हलदर अली के खिलाफ प्रदर्शन किए गए हैं। अजीत मैती की गिरफ्तारी के बाद हलदर अली को टीएमसी का स्थानीय संयोजक नियुक्त किया गया है। हलदर के बाहर रखे सामान को प्रदर्शनकारियों ने आग के हवाले कर दिया। अतिरिक्त पुलिस बल के साथ आरएएफ को यहां तैनात कर दिया गया है। ऋतिक मंडल जुड़ गए हैं तमाम जानकारी के साथ। ऋतिक, अब तो हलदर अली को भी लेकर लोगों का आक्रोश सामने दिखाई दे रहा है।
जी बिल्कुल, देखिए हलधर आरी को कल ही जैसे ही अजीत महतो जिसको धर दबोचा गया, कई सारे आरोप महिलाओं के और गांव के लोगों के उनके खिलाफ थे, तो उसको ये लोकल टीएमसी के जो है कन्वेनर बनाया गया था और बीती रात उनके घर पर भी आगजनी की आरोप है। और फिलहाल आज अब से एक घंटा पहले फिलहाल मेरी मौजूदगी शंकर सरदार के घर पर है, इसी बेरमुजूर इलाके में जहां पर हलधर आली आरी का भी घर है। मैं जरा दिखाना चाहूंगा हमारे तस्वीर के जरिए कि किस तरीके से गुस्साए भीड़ ने यहाँ पर तोड़फोड़ किया है। मेरा कैमरा सहयोगी मैं कहूंगा इधर आकर जरा दिखाए और वो जरा दिखाए कि किस तरीके से घर पर तोड़फोड़ किया गया है। इस मौ, इस मौके पर फिलहाल शंकर सरदार वो नहीं थी, उनकी पत्नी घर पर थी। मैंने उनसे बात किया तो कहा कि विरोधी गुट के जो लोग हैं वो आकर यहाँ पर तोड़फोड़ किया गया। लेकिन मैं आपको बता दूं कि गांव वालों से हमने जब बात की तो वो ये कह रहे हैं कि इस इलाके में सिर्फ शेख शाहजहां नहीं, उनके करीबी जितने भी लोकल तृणमूल कांग्रेस के निचले स्तर के नेता है उनके खिलाफ ज्यादातर आरोप है लैंड ग्रैब की, यानी जमीन हड़पने की आरोप है। सुबह तो हमने ये भी सुना कि जैसे हरदर आरी के खिलाफ आरोप उठ रहे हैं तो किसी ने मुझे कहा कि वहां पर बाकायदा उन्होंने पुलिस के जो कैंप वहां पर बने हुए हैं वहां पर जाकर उन्होंने आरोप दर्ज करवाया है कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जो पैसा उन्हें मिलने वाला था उसके लिए तीस हजार रुपए उन्हें देना पड़ा।
ठीक है,
तो इस तरीके के तमाम आरोप उठ रहे हैं।
ठीक है ऋतिक, लौटेंगे आपके पास। बात एक बार फिर संदेशखाली की करेंगे, जहां पर टीएमसी नेता के खिलाफ ग्रामीण सड़क पर उतर आए हैं। संदेशखाली के बेरमाजुर में टीएमसी नेता शंकर सरदार के घर में प्रदर्शनकारियों ने तोड़फोड़ की है। इधर कलकत्ता हाईकोर्ट ने शाहजहां शेख की गिरफ्तारी नहीं होने से नाराजगी व्यक्त की। हाईकोर्ट ने कहा कि गिरफ्तारी होनी ही चाहिए, शेख शाहजहां की गिरफ्तारी पर कोई रोक नहीं है, तो फिर उसे गिरफ्तार क्यों नहीं किया जा रहा है। तीन तस्वीरें आपके सामने हैं, कैसे संदेशखाली में इस वक्त ग्रामीणों का गुस्सा भड़क गया है, प्रदर्शन किए जा रहे हैं। कई टीएमसी टीएमसी नेताओं के घर में तोड़फोड़ की गई है।
संदेशखाली में अभी भी हालात तनाव के ही है। इस बीच रविवार शेख शाहजहां के और एक करीबी तृणमूल कांग्रेस नेता अजीत माइती को गिरफ्तार किया गया। दरअसल रविवार घंटों भर गांव वाले अजीत माइती के खिलाफ वो विरोध प्रदर्शन किए थे और करीब साढ़े चार घंटे से वो एक घर पर इस गांव के अंदर बेरमजूर इलाके में वो फंसे रहे। उसके बाद शाम के वक्त पुलिस वहां पर पहुंचती है, उसके बाद उन्हें वहां से आ, सुरक्षित पुलिस थाने ले जाती है। कई सारे आरोप उनके खिलाफ दर्ज किए गए हैं, उसके मुताबिक उसे गिरफ्तार किया गया है। और इसी अहम वक्त में और भी कई सारे कड़िया जो है जुड़ते जा रहे हैं। शेख शाहजहां के भाई शेख सिराज के खिलाफ पिछले तीन दिनों से यहाँ पर आवाज बुलंद करती हुई महिलाएं और लोगों ने कई सारे आरोप जो है बाकायदा दर्ज करवाया है। बताया जा रहा है कि सौ के ज्यादा आरोप शेख सिराज के खिलाफ है, उत्पीड़न के, अत्याचार के, मारपीट के और जमीन हड़पने के। इसके मुताबिक उनके खिलाफ एक एफआईआर दर्ज करवा दी गई है। लेकिन इस बीच अभी भी तनाव की स्थिति है और शेख शाहजहां और शेख सिराज उनके अभी तक कोई लात अता पता नहीं है। लेकिन इस बीच रविवार रात को फिर से इसी बेरमजूर इलाके में जो है यहाँ पर तनाव की स्थिति पहली, जहां पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि इस मौजूदा हालात में जब अजीत मैती को गिरफ्तार किया गया तो वैसे ही उसे कुछ घंटे पहले पार्टी ने उनके स, स, उनके सर से हाथ हटा लिया। वो यहाँ पर अंचल सभापति थे पार्टी के, उस पद से उसे हटाया गया और उसी जगह पर और एक नेता हलधर आरी को यहाँ पर जो है पार्टी ने चुना है। और उसी रात रविवार उसके घर के बगल में इस इलाके में उनकी ही जमीन पर आगजनी की गई, ऐसे ही आरोप है। परिवार का कहना है कि गुस्साए लोग यहाँ पर आगजनी उन्होंने किया है। काफी लंबे वक्त से लोग यहाँ पर तृणमूल कांग्रेस के जो नेता है उनके खिलाफ वो इस तरीके से विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। जिस दिन हलधर आरी को यहाँ की लोकल कमेटी की जो दायित्व भार दी गई, उसी दिन उनके घर पर इस तरीके से आगजनी करवाने की जो है आरोप है। उसके बाद हम देख सकते हैं इलाके में पुलिस तैनात कर दी गई है, लेकिन लोगों का कहना है, उनकी स्त्री, उनकी पत्नी का कहना है कि डर के मारे फिलहाल जो है हलधर आरी वो घर पर है और सुरक्षित सुरक्षा के लिए वो घर से नहीं निकल रहे हैं। और इस इलाके में अभी भी जो है पुलिस की तैनाती बढ़ा दी गई है। कैमरा पर्सन किरणजीत दास के साथ ऋतिक, आज तक के लिए।